Hi friends, this is Neeraj Rankawat और आज मैं आपको अबेकस के बारे में कुछ बेसिक नॉलेज दूंगा। अबेकस की खोज चार्ल्स बेबेज ने की थी और ये दुनिया का सबसे पहला कंप्यूटर है। ये एक टोटली ब्रेन डेवलपमेंट प्रोग्राम है जो बच्चे की मैथ सब्जेक्ट के अंदर पकड़ मजबूत बनाता है। अबेकस में कैलकुलेशन करने से पहले आपको अबेकस के पार्ट्स के बारे में पता होना ज़रूरी है। तो देखिए, ये है एक स्टूडेंट अबेकस एंड ये जो येलो कलर के आप देख पा रहे हैं इन्हें बोलते हैं बिट्स, अबेकस बिट्स। और ये है सेंटर बार। सेंटर बार के नीचे वाली साइड जो बिट्स हैं इन्हें बोलेंगे हम lower bits and centre bar के ऊपर वाली साइड जो बिट्स हैं इन्हें हम बोलेंगे अपर बिट्स। सेंटर बार पे आप देखिए आपको वाइट कलर के कुछ पॉइंट दिखाई दे रहे हैं, one two three four and five. सबसे बीच में जो पॉइंट है इसे हम बोलेंगे मिड पॉइंट एंड जो ये आउटलाइन है अबेकस की इसे हम बोलेंगे अबेकस फ्रेम। अबेकस के अंदर कैलकुलेशन करने से पहले हमें दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये कि अपने कोई भी कैलकुलेशन स्टार्ट करें हमेशा मिड पॉइंट से ही स्टार्ट होगी एंड दूसरी बात, अपना अबेकस जो है रीसेट होना चाहिए। रीसेट मतलब जीरो वैल्यू पे होना चाहिए, जैसे कि अभी है। मान लीजिए अगर अपना अबेकस इस कंडीशन में है तो ये अपना अबेकस रीसेट नहीं है। सबसे पहले हमें अबेकस को रीसेट करना होगा, मतलब जीरो वैल्यू पे करना होगा, उसके बाद ही हम अपनी कैलकुलेशन जो है स्टार्ट करेंगे। अगली वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अबेकस के अंदर वैल्यू कैसे पुट की जाती है और कैलकुलेशन कैसे की जाती है। Subscribe my channel for more updates and आपको इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट में लिखिए, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर करूंगा। Thank you.